हलो फ्रेंट्स मेरा नाम है अर्मान आसम और आप देख रहे हैं रेस्लिंग पीडिया तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपसे दो चीजों के बारे में बात करूँगा पहला हाट ब्रेक किट शॉन माइकल्स और दे आनिमल बटीस्टा के पॉसिबल रिटरंस और दूसरा हज WWE ने मिक्स मैच चैलेंज के लिए दो मैचेस के अनॉंसमेंट कर दिये हम जानेंगे उन मैचेस के बारे में और कब देख सकते हम ये इवेंट तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किये शुरू करते हैं पर शुरू करने इस पहले अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लिजे मेरे रिस्लिंग पीडिया चैनल को और बेल आइकन को दबाके मेरे किसी भी वीडियो को मिस्मत करिए इस हफते RAW में अंडर्टेकर और शौन मैचल का सेग्मेंट कमाल का था अंडर्टेकर ने शौन मैचल को कहा कि उनके डर की वज़े से शौन मैचल है अभी तक और इसके अगले ही दिन शौन मैचल ने अपने एक इंटर्वियो में कह दिया कि वो जल्दी एक लास मैच कर सकते हैं डबलो डबली में और शौन माइकल्स का मैच समझ दिजे कनफॉर्म ही है पर ज़रूरी नहीं कि उनके अपोनेंट अंडर्टेकरी हों डेड मैन के अलावा डब्लो डब्ली चैंपियन एजे स्टाइल से भी एजबीके का मैच हो सकता है पर इस मैच के होने के लिए एजे स्टाइल्स को पहले अपनी चैंपियनशिप हार नहीं होगी और दो नौमबर को सौधी अरेविया में फिर से डब्लो डब्ली का एक इवेंट हो रहा है दन आने वाले हैं बस वो सही टाइम और सही स्टोरी लाइन का वेट कर रहे हैं डब्ली वाले उन्हें इस साल रेसलमीनिया में रॉंडा रॉजी का पार्टनर बना के बुलाना चाहते थे पर बटीस्टा ने इंकार कर दिया बटीस्टा चाहते है कि उनका लास्ट मैच उनके फ्रेंट ट्रिपल एच के साथ हो और अब जब उनकी मूवी की शूटिंग खतम हो गई है तब बटीस्टा अपना कमबैक करने के लिए तैयार है और दूसरा मैच है AJ Styles और शालेट फेयर वर्सेश जीमी उसो और नियोमी मिक्स मैच चैलेंज 18 सेप्टेंबर से लाइफ फेस्बुक पर आप देख सकते हो तो दोस्तो ये थी WWE की निउस और अपडेट्स अगर आपके पास मेरे लिए कोई सवाल है तो कमेंट्स में आप पूछ सकते हो मैं कोशिश करूँगा उन सवालों के जवाब देने की और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें तक कि इतनी ओसम वीडियो आपसे मिसना हो